आप लोग सोच रहे होंगे कि कैसे पुराने पुराने से अंधेरे वाले कमरे हैं, काफ़ी छोटे हैं और किस तरीके का अरेंजमेंट है। महात्मा गांधी का फ़ोटो भी लगा है और चरखा भी रखा है और इतने सारे दरवाजे, इतने सारे मतलब कमरे बने हुए हैं, ये है क्या? तो ये है नथुराम गोडसे का जेल, जहाँ पे उनको कैदी बना के रखा हुआ था। तो आप लोगों को तो हिस्ट्री पता ही होगी कि महात्मा गांधी को मारने वाले नथुराम गोडसे थे। उन्हें इस जेल में, जो कि दगशेई में है, यहाँ पे कैदी बना के रखा था। ये चंडीगढ़ शिमला हाईवे पे है, धर्मपुर से लगभग चार पाँच किलोमीटर दूरी पर। अगर आप लोग शिमला जा रहे हैं तो आप यहाँ विज़िट कर सकते हैं। बच्चों को लेकर अगर आप जा रहे हैं तो उन्हें ज़रूर दिखाएं, उन लोगों को हिस्ट्री के बारे में कुछ थोड़ी बहुत नॉलेज होगी यहाँ आकर। मैं यहाँ फ़र्स्ट टाइम I हूँ, फ़र्स्ट टाइम विज़िट किया है तो देखने को काफ़ी कुछ मिला। और ये म्यूज़ियम है, ओल्ड जेल म्यूज़ियम इसे कहा जाता है, जहाँ पर यहाँ की हिस्ट्री की चीज़ें लगी हुई हैं। हिस्ट्री के काफ़ी सारे सैनिकों की फ़ोटोज़ लगी हैं, उनके बारे में लिखा है। और हाँ, यहाँ ना एक ग्रेवयार्ड है जो देखने लोग आते हैं, उसके बारे में भी यहाँ इंफॉर्मेशन दी हुई है। और इसके बाद हम लोगों ने देखा ये ओल्ड जेल किस तरीके से बना हुआ है, जहाँ पे महात्मा गांधी और नथुराम गोडसे को कैदी बना के रखा गया था। ये वो वाला जेल है। ये देखिए इस साइड ये जो गोल गोल देख रहे हैं ना, इसमें ये लोग शायद बजरी वगैरह पिसवाते थे या कुछ, यहाँ सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है। और यहाँ पर ना न्यूज़पेपर के कटिंग्स लगे हुए हैं, इनके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ है। और ये देखिए किस तरीके से कॉरिडोर्स बने हुए हैं, यहाँ एक एक कमरा है जेल वाला, जिनके बाहर सारी इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है। ये सब देख के हमें तो बहुत खतरनाक लग रहा था, क्योंकि जेल पता है किस तरीके से बनी है। मान लीजिए एक कमरा है जो कि आप देख पा रहे हैं, है ना, एक कमरा कैदी की सज़ा के अकॉर्डिंग यहाँ रखा जाता था। इसमें दो दो दरवाजे लगे हैं, आगे जाली वाला और इसके अंदर एक और लकड़ी वाला। ये ऑफिसर्स के रूम भी यहाँ पर बने हुए हैं, यहाँ ऑफिसर्स बैठते थे, उनकी चीज़ें भी यहाँ संभाल के रखी गई हैं। तो हम बात कर रहे थे जेल के बारे में, है ना। अब जेल में जब आप देखेंगे, देखो दो दरवाजे, है ना, तो जिसकी सज़ा है कि उसे अंदर कैद किया जाएगा जहाँ रोशनी का कोई प्रबंध नहीं है, और कैदी को सिर्फ जो यहाँ पुलिस वाले ही हैं वही खाना वगैरह देंगे, अंधेरा है, और ऐसी सज़ा उन लोगों को काटने को मिलती थी। और ये आप देख रहे हैं पिछला दरवाज़ा बंद करके आगे जाली वाला खुला रख के इस तरीके से खड़ा करके सज़ा भी मिलती थी।
अब आप लोग सोच रहे होंगे, पीछे आप लोगों ने देखा कि बाहर काफ़ी सारे स्कैनर लगे हुए हैं। उससे पहले ये देखिए, यहाँ ना इनकी ड्रेसेस भी संभाल के रखी गई हैं। तो हम बात कर रहे थे ये वाले स्कैनर्स की। स्कैनर्स जो लगे हुए हैं, अगर आप इन्हें स्कैन करेंगे इंटरनेट पर तो आपको उस जेल के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। ये अंग्रेज़ों के टाइम का बना हुआ जेल बच्चों को दिखाने ज़रूर लाएं। अगर आप कसौली घूमने गए हैं या शिमला तो आप यहाँ ज़रूर विज़िट करें।